ज्वाला मुखी शहर में यातयात नीमों का उलंगन करना बहांचालकों की आदत बन चुकी है इसे बहांचालकों में जागरुकता के कमी कहा जा सकता है जिस पर पुलिस ने सिकंचा करस्ते हुए इस फरवरी मां में 4 लाग से उपर जुर्माना बसूला है रिपोर्ट के अनुसार ज्वाला मुखी रक्कडवा खुनियक शेतर में कुल मिला कर 1497 बहांचालकों के चालान कियागे तथा इन बहांचालकों से 2,41,200 उपेज जुर्माना बसूला गया ज्वाला मुखी शेहर में यातायात नियमों का उलंगन करना बहांचालकों की आदत बंचुकी है इसे बहांचालकों में जागरुकता की कमी कहा जा सकता है जिस पर पुलिस ने शिकंजा कसते हुए फरवरी मां में 4 लाग से उपर का जुर्माना बसूला है ट्राफिक पुलिस ज्वाला मुखी की इस फरवरी मां की रिपोर्ट की आंक्रे यही कुछ कह रहे हैं ट्राफिक पुलिस की फरबरी मा की रिपोर्ट के अनुसार जॉला मुखी रककडबर्ग खुंडिया क्षेतर में कुल मिलाकर 1497 बाहन चालकों के चलान किये गए हैं तता इन बाहन चालकों से 2,41,200 रुपए जुर्माना बसूला गया है लेकिन इसके बाप चुद बिगडैल चालक ट्राफिक नियुमों का उलंगन करने से बाजन नहीं आ रहे हैं बहीं अबैल खनन के 30 चलान किये गए वो 1,57,200 रुपए का जुर्माना इकठा किया गया इसमा डॉपलर रडार पर ब्रीत एनलाइजर का उप्योग कर बिगडैल चालकों पर कारवाई है तु उनके चलान किये गए हैं लेकिन इसके बाबजुद शेहर की सड़कों पर बाहन चालकों द्वरा ट्राफिक नियुमों का उलंगन करना चारी है ट्राफिक पुलिस की रिपोर्ट के अनुजार इसमा ड्रंक एंड ड्राइब के 38 चलान किये गए जिने नियायल ने में पेश किया डियस्पी जॉला मुखी तिलक राज ने बताया कि कोटपा एक्ट तंबाखो नियंतरन कानून के तहट सार्बजन एक स्थालों पर धूमरपान करने बालों के खिलाफ बिशेश अभ्यान चलाया गया जॉला मुखी उपमंडिल के रककर खुडिया के तमाम थानों और शोक जुर्मान बसूला कोटपा एक्ट के तहट पुलिस ने 334 चलान किये और 17,700 रुपए का जुर्मान बसूला ट्रैफिक पुलिस ने फरविमा में कुल मिला कर 4,16,100 रुपए का जुर्मान बसूला है अब ट्रैफिक पुलिस पीड गन के जरिये भी चलान कर रही है माइनिंग के अंडर हमने पूरी सब्दूजिन में 30 चलान किया है और 157,200 रुपिया फाइन है कोटपा के अंडर हम 334 चलान किया है पूरी सब्दूजिन में 17,600 रुपिया फाइन हुआ है और MB-8 के अंतरगत हमने जीरो टोलेंस चलाया है ड्रंकन ड्राइवी के अपर जिसमें फुल चलान जो 38 चलान है ड्रंकन ड्राइवी जो सेंट्टू कोट होता है कोट में फाइन हुआ हुआ है